सो hello guys, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, क्या आप भी Duolingo एप्लीकेशन का Password भूल चुके हो? तो गाइस, is video में इसका सॉल्यूशन मिलने वाला है। आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपको is video को ध्यान से देखना है, शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। और गाइस, आप यदि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे नए हो तो इसी प्रकार के हेल्पफुल video आगे भी देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे सभी यूट्यूब वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस, Password आप भूल चुके हो तो क्या करना है? तो चलिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले Duolingo एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस देखने को मिलता है, एक गेट स्टार्टेड और यहाँ पर I already have an account. तो गाइज, आपको सिंपली से I already have an account के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर डालना है। जिस ईमेल एड्रेस से आप, जिस ईमेल आईडी से आप इस अकाउंट में, इस एप्लीकेशन में अकाउंट बनाए थे उसी को आपको यहाँ पर डालना है। तो चलिए मैं डाल देता हूँ। ईमेल एड्रेस को डालने के बाद गाइज आपको यहाँ पर अपना Password डालना है। तो गाइज आपको अपना Password याद नहीं है तो क्या कर सकते हो? तो गाइज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा Forgot password. सो गाइज आपको यहाँ पर क्लिक करना है Forgot password के ऊपर, और Forgot password के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने जिस ईमेल आईडी को पहले डाले थे उसी ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर डालना है। तो चलिए मैं ईमेल आईडी को डाल देता हूँ। ईमेल आईडी को डालने के बाद गाइज आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेंड ईमेल के ऊपर। तो गाइज सेंड ईमेल के ऊपर क्लिक करने के बाद इस ईमेल आईडी, आईडी में एक, एक गाइज ईमेल सेंड होगा। तो यहाँ पर बताया जा रहा है चेक योर स्पैम फोल्डर और ट्राई अगेन। तो जीमेल एप्लीकेशन में जो स्पैम का जो फोल्डर है उसको हमें ओपन करने के लिए बोल रहा है। तो सबसे पहले हमें जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेने के बाद गाइज वह फोल्डर आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो यहाँ, यहाँ पर आपको क्लिक करना है थ्री लाइन के ऊपर, और थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की ओर आना है। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हो स्पैम, तो स्पैम के ऊपर आपको सिंपली से क्लिक करना है। तो यहाँ पर गाइज वह ईमेल यहाँ पर आ चुका है, नया Password बनाया गया, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद Password को गाइज आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो आपको क्लिक करना है यहाँ पर नया Password बनाए, तो सिंपली से इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो गाइज न्यू Password, तो आपको यहाँ पर एक न्यू Password क्रिएट कर लेना है इस अकाउंट, इस एप्लीकेशन के लिए। तो चलिए मैं एक न्यू Password क्रिएट कर लेता हूँ। तो गाइज़ उसके बाद आप ऊपर में जो Password डाले हो उसी Password को आपको नीचे एकदम सही सही डालना है और कंफर्म करना है। तो चलिए मैं कंफर्म कर लेता हूँ। तो गाइज़ हो जाने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है रीसेट Password के ऊपर, और रीसेट Password के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइज़ फाइनली लिखा हुआ आ चुका है success, your password has been updated. तो गाइज़ हमारा Password सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। तो अभी गाइज़ आप यदि Duolingo एप्लीकेशन में लॉगिन साइन इन होना चाहते हो तो आप साइन इन हो सकते हो। तो चलिए मैं आपको साइन इन, तो यहाँ पर गाइस ऑटोमेटिकली साइन इन हो चुका है Password को चेंज करने के बाद। तो इस प्रकार से Password को आप चेंज कर सकते हो यदि Password को भूल गए हो तो। आशा करता हूँ गाइस ये video आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। इस video को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर कर देना ताकि वह भी जान सके। video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।